एक दो इंटू तीन के क्रम का आव्यूह लिखिए जिसके अवयव बी आई जे बराबर आई प्लस दो जे का होल स्क्वायर बटे दो हैं। यहाँ हमें दो इंटू तीन के क्रम का आव्यूह ज्ञात करना है जिसमें दो तो पंक्तियां होंगी और तीन स्तंभ होंगे। दो इंटू तीन से अभिप्राय क्या है? पहला जो हमने लिखा है दो, ये दर्शाता है कि पंक्तियों की संख्या। तीन क्या दर्शाता है? तीन दर्शाता है स्तंभों की संख्या। अर्थात जो आई के मान होंगे वो कौन-कौन से होंगे? आई के मान एक और दो लेने हैं क्योंकि दो पंक्तियां हैं, तो आई का मान तो होगा एक और दो, जे का मान होगा एक दो तीन। और हमें दिया है बी आई जे बराबर है आई प्लस दो जे का होल स्क्वायर बटा दो। आई के मान एक और दो लेने हैं क्योंकि यहां दो पंक्तियां हैं, यहां दो पंक्तियां हैं तो आई के मान एक और दो लेंगे। जे के मान क्योंकि यहां तीन स्तंभ हैं इसलिए जे के मान एक दो तीन लेने हैं। अब हम आई के मान और जे के मान लेके अवयवों को ज्ञात करते हैं। तो बी एक एक, बी एक एक से क्या अभिप्राय होगा? पहली तो पंक्ति और पहला स्तंभ, इसका मान क्या होगा? आई और जे के मान एक एक रख दिए, एक प्लस दो का होल स्क्वायर बटा दो। आई और जे के मान एक और एक रखने से मान कितना आ गया? तीन का होल स्क्वायर अर्थात नौ, तो मान हो गया बी वन वन का मान हो गया नौ बटा दो। बी वन वन अर्थात जो पहली पंक्ति का पहला अवयव है वो बी वन वन नौ बटा दो के बराबर है। अब हम बी एक दो का मान ज्ञात करते हैं। तो बी एक दो अर्थात पहली तो पंक्ति और दूसरा स्तंभ, तो बी एक दो का मान क्या हो गया? आई बराबर हमने एक रखा, जे बराबर हमने रखा दो, तो मान कितना हो गया? एक प्लस चार का होल स्क्वायर बटा दो, अर्थात मान हो गया पांच का स्क्वायर पच्चीस, तो पच्चीस बटा दो, बी वन टू का मान हो गया पच्चीस बटा दो। इसी प्रकार आई बराबर, अब हम आई बराबर क्या रखेंगे? एक और जे बराबर रखेंगे तीन, तो बी एक तीन का मान कितना हो जाएगा? एक प्लस छह बट का होल स्क्वायर बटा दो, क्योंकि जे हमने तीन रखा है तो तीन दूनी छह हो जाएगा, मान हो गया सात का होल स्क्वायर अर्थात उनचास, तो बी एक तीन का मान हो गया उनचास बटा दो। इसी प्रकार अब हम, क्योंकि आई का मान हम एक रख चुके हैं, अब हम आई का मान रखेंगे दो, तो बी दो एक रखने से क्या मिलता है? बी दो और।
जे एक रखने से मान मिलता है आठ। जब आई बराबर दो और जे बराबर दो है तो हम मान प्राप्त करते हैं अट्ठारह, और आई बराबर दो और जे बराबर तीन रखने से मान आता है बत्तीस। इस प्रकार हम B one one, B one two, B one three इन तीनों के मान ज्ञात कर लिए। पहली पंक्ति में तो ये अवयव आएंगे। पहली पंक्ति में अवयव कौन कौन से आएंगे? नौ बटा दो, पच्चीस बटा दो, उनचास बटा दो। दूसरी पंक्ति, क्योंकि आई बराबर दो ले लिया है हमने, तो दूसरी पंक्ति में कौन कौन से अवयव आएंगे? आठ, अट्ठारह, बत्तीस। तो इसलिए जो हमारा आव्यूह हो गया बी, वो क्या हो गया? आव्यूह बी बराबर बी आई जे, ये मान क्या हो गए? B one one, B one two, B one three, अर्थात मान क्या हो गया? नौ बटा दो, पच्चीस बटा दो, उनचास बटा दो। यहां आएगा B two one, B two two, B two three. दूसरी पंक्ति पहला अवयव, दूसरी पंक्ति का दूसरा अवयव, दूसरी पंक्ति का तीसरा अवयव। ये मान कौन कौन से हो गए? आठ, अट्ठारह, बत्तीस। तो दूसरी पंक्ति में मान आ गए आठ, अट्ठारह, बत्तीस। इस प्रकार हमने आव्यूह बी ज्ञात कर लिया। हमारा अभिष्ट आव्यूह इस प्रकार से होगा।